नमस्कार, welcome to my channel soul healer Ankita Agarwal. एक मैम बहुत परेशान थी, वो एक रिलेशनशिप में थी और जिनके साथ रिलेशनशिप में थी वो मैरिड थे। एक समय था जब वो बहुत ज़्यादा इनको प्यार करते थे और ये भी इनको बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और मंदिर में ही शादी भी कर ली थी और पति पत्नी की तरह से ये लोग रह रहे थे। लेकिन जो उनकी वाइफ थी, फैमिली तो थी ही, मैरिड थे वो, तो अचानक से ऐसा हुआ कि वो अपनी फैमिली में वापस चले गए, अपनी वाइफ के पास ही चले गए और इनको बिल्कुल ही भूल गए। इनसे किसी तरह का कोई कांटेक्ट नहीं रहा, बहुत महीने हो गए और ये जो हैं बहुत ही बेचैन हो रही थी। ना तो ये उस रिश्ते में रह पा रही थी और ना ही उस रिश्ते से निकल पा रही थी। इनको ये भी गिल्ट था कि अगर ऐसा ही होना था तो मैंने ऐसा किया ही क्यों। इनको भगवान से शिकायत भी थी कि उसको मेरी ज़िंदगी में भेजा ही क्यों, अगर ऐसा ही होना था तो उसे मेरी ज़िंदगी में आना ही नहीं चाहिए था। और वो ये जानना चाहती थी कि ऐसा क्यों है, मैं इतना क्यों तड़प रही हूँ, अगर उसको कोई मुझसे मतलब नहीं है तो मुझे भी निकल जाना चाहिए, मैं क्यों उसके लिए इतना तड़प रही हूँ, क्यों मैं इस रिश्ते से आज भी नहीं निकल पा रही हूँ और अभी भी आज भी मैं ये चाहती हूँ कि वो मेरे पास आ जाए, जबकि मैं ये भी नहीं चाहती हूँ कि वो अपनी फैमिली का कुछ नुकसान करे, ये भी नहीं चाहती हूँ। वो उनके पास भी अच्छे से रहे और मेरे साथ भी थोड़ा सा अच्छे से रह ले, ऐसा चाहती थी। तो जब हमने इनका plr किया ये जानने के लिए कि ऐसा क्यों है, उनके साथ ऐसा क्या कनेक्शन है इनका, या पास्ट लाइफ का कौन सा ऐसा कर्मा है जो कि इस तरह से इनके साथ हुआ है। जब ये पास्ट लाइफ में पहुंची, इन्होंने अपने आप को 1862 में देखा और इन्होंने अपने आप को एक गांव में देखा। ये एक गांव की महिला थी, जैसा कि गांव वालों का पहनावा होता है वैसा ही इनका भी था। इन्होंने घाघरा चोली जैसी पहन रखी थी और घूंघट ले रखा था और ये खेत में जा रही थी। जब पता लगा कि ये कहाँ जाती हैं, खेत में क्यों जा रही हैं, तो इन्होंने ये देखा कि ये अपने पिता के लिए खाना लेकर जा रही हैं। इनके पिता जो हैं वो किसान हैं। ये जो हैं थोड़ी आ, हल्की जाति की महिला हैं, लड़की हैं। यंग एज में इन्होंने अपने आप को देखा और इन्होंने अपना नाम कजरी बताया। लंबे बाल थे, सांवला सा रंग था, लेकिन ये फिर भी बहुत सुंदर लगती थी। और इन्होंने आगे देखने पर ये बताया कि एक लड़का है और वो लड़का जो है ब्राह्मण जाति का है, पुजारी का बेटा है। ये दोनों आपस में बहुत प्यार करते हैं, छुप छुप कर मिलते भी हैं, क्योंकि इनकी जाति ब्राह्मणों की जाति से थोड़ा सा अलग है, तो इन दोनों को ये डर है कि घर वाले कैसे मानेंगे। दोनों बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं एक दूसरे को और शादी करना चाहते हैं। कुछ और आगे दिखाने पर इन्होंने बताया कि इनके घर वालों को पता लग गया है कि ये छुप छुप कर मिलते हैं और ये दोनों प्यार करते हैं। और वो वहाँ पर तो जो लड़के के घर वाले थे बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गए और इनके घर पर आकर बहुत ज़्यादा उन्होंने उधम भी मचाया। जो लड़की के घर वाले थे, लड़की के घर वालों ने प्रेशराइज करके लड़की की शादी किसी और से करवा दी। जो लड़का था उस लड़के को ये बताया गया कि उसने अपनी मर्जी से दूसरे से शादी कर ली है और इस लड़के के मन में ये रहा कि इसने मुझे धोखा दिया है और उसने एक आ, नदी के नदी थी, उसके ऊपर ऊंचाई पे कुछ एक पुल बना हुआ था, उसने उसमें कूदकर आत्महत्या कर ली। मरते समय उसके मन में एक भावना थी कि तूने ऐसा करके ठीक नहीं किया, तूने मेरे प्यार को धोखा दिया। और ये लड़का इनका वही पार्टनर है जिसके साथ ये रिलेशनशिप में थी। ये और थोड़ा सा पीछे पहुंच गई और इन्होंने देखा कि ये एक गांव में है, फिर से एक और गांव में है। इस बार वो गांव जो है वो राजस्थान का है। इन्होंने देखा कि वहाँ पर आसपास कोई करनी माता है, उनका मंदिर भी है। ये अभी भी एक महिला है और इस बार जिनके साथ ये रिलेशनशिप में थी उनको ये अपने पति के रूप में देखती हैं कि इनके पति हैं और कच्चा सा घर है, वहाँ पर ये लोग रहते हैं।
और जब इन्होंने ये लाइफ एक्सेस कर ही ली तो हमें लगा कि ज़रूर कुछ ना कुछ तो इस लाइफ में भी होगा ही, तभी ये इस जीवन में भी अपने आप ही पहुंच गई हैं। हमने इसको एक्सेस किया और एक्सप्लोर किया और हमने आगे दिखाया उनको। इन्होंने देखा कि पड़ोस में एक और महिला रहती है और उस महिला के साथ इनके कुछ संबंध हैं, ऐसा इन्हें शक है। और वो महिला जो है इन्हें अपने चंगुल में फंसाना चाहती है, ऐसे इसी तरह से उन्होंने कुछ बताया। मेरे पति भी अब मुझसे थोड़ा थोड़ा सा नाराज़ रहने लगे हैं और ऐसा उन्हें शक है कि शायद ये लोग आपस में मिलते भी हैं, छुप छुप के मिल भी रहे हैं। इनके परिवार में इनकी सास भी थी और इनकी सास जो थी वो इनकी पति की साइड लेती थी। इनके कोई बच्चा नहीं था, शादी को बहुत साल हो गए थे लेकिन फिर भी इनके कोई बच्चा नहीं था। तो इनकी सास जो है नाराज़ रहती थी। अंदर ही अंदर मन ही मन ये अपने लड़के की दूसरी शादी करना चाहती थी। तो उनकी सास को भी इनके पति के इस अफेयर के बारे में पता था और वो कहीं ना कहीं सपोर्ट करती थी। तो और आगे दिखाने पर इन्होंने देखा कि सीन कुछ ऐसा हुआ है कि इन्होंने अपने पति को उसके साथ रंगे हाथों पकड़ लिया है और बहुत ज़्यादा ये हंगामा कर रही हैं कि या तो कि तुम्हें उसे छोड़ना पड़ेगा, ऐसा नहीं कर सकते हो। लेकिन पति की माँ ने अपने बेटे का ही सपोर्ट किया और इनको बहुत ही बुरा भला सुनाया और उस लड़की से अपने लड़के की शादी भी कर दी। तो जिस दिन उसकी शादी हो रही थी इनका मन बहुत ज़्यादा दुखी था, बहुत ही ज़्यादा पीड़ा में था और ये इतना गुस्से में आ गई, इतना गुस्से में आ गई कि इन्होंने जो है उसको बोला कि जैसे तूने मेरे साथ धोखा किया है, तुझे तेरा प्यार कभी नहीं मिलेगा, तू प्यार के लायक ही नहीं है। और ऐसा कहकर वो जो है पास के एक कुएं में कूद गई और उन्होंने आत्महत्या कर ली। इस जीवन में इन्होंने आत्महत्या की और इसके अगले वाले जीवन में जिनके साथ ये रिलेशनशिप में थी उन्होंने आत्महत्या की। और इन्होंने हमें ये बताया प्रेजेंट लाइफ में, प्रेजेंट लाइफ में ये खुद एक बार सुसाइड अटेम्प्ट कर चुकी हैं। ये ट्रेन से कटने जा रही थी, वो तो कैसे ना कैसे करके पता नहीं कैसे बच गई, ये कर नहीं पाई। तो ये एक सुसाइडल सीक्वेंस कैसे है जिसमें ना तो ये किसी लाइफ में मिल पा रहे हैं, मिलते हैं कुछ टाइम के लिए फिर बिछड़ जाते हैं, और बिछड़ते भी ऐसे हैं कि कोई ना कोई उनमें से अपना जीवन ही खो देता है। और इस जीवन में भी ये ऐसा ही करने जा रही थी। तो जब इनको इनके स्पिरिचुअल गाइड से मिलवाया तो उनसे पूछा गया कि ऐसा क्यों है, तो उन्होंने कहा कि इस जीवन में ये जो लंबी कहानी चलती आ रही है इसको क्लोज करना है, इस चेन को यहीं ख़त्म करना है। एक दूसरे को बहुत श्राप दे चुके हो, इस श्राप को रिलीज़ करना है। तो जैसा प्रोसेस होता है, हमने वो एक दूसरे के लिए जो नफ़रत थी इनके मन में, अननोइंगली जो इतना प्यार करने के बाद भी श्राप दे बैठे, तो उसको रिलीज़ कराया। अगर हम प्रेजेंट लाइफ में भी देखें, अगर, अगर हम अपनी लाइफ में भी देखें, तो हम जिससे प्यार करते हैं कई बार उसी को बहुत curse कर देते हैं। ध्यान दीजिए आप, कहीं आपने भी तो किसी को curse नहीं कर रखा है। अगर कर रखा है तो ये चेन और आगे खिंचने वाली है। तो इनका जो है वो सेटल कराया और इनकी एनर्जीज़ को हल्का किया और फिर जो है हम इनको पास्ट लाइफ से वापस ले आए। तो इनको भी वो चीज़ें समझ में आई, रेजोनेट हुई, क्योंकि जिस तरह की आदतें इन्होंने पिछले जन्म में देखी थी तो वैसी ही आदतों को इन्होंने रेजोनेट किया, बहुत सारी चीज़ों को इन्होंने रेजोनेट किया अपनी प्रेजेंट लाइफ से। तो उसके बाद से जिन्होंने PLR कराया था, हमसे कोई और कांटेक्ट तो नहीं किया है, तो हमें ये तो नहीं पता कि आ, उनके साथ अभी कैसा रिलेशनशिप है, लेकिन हमने इस रिलेशनशिप की जो पास्ट की एनर्जी थी उसको हमने रिजॉल्व करा दिया। और आ, हमें ऐसा लगा कि इस रिलेशनशिप को थोड़ी सी healing की भी ज़रूरत है, जो आप लोगों ने प्रेजेंट लाइफ में भी कुछ कुछ एक दूसरे को बोल दिया है, वो एनर्जी को healing से हील कीजिए, ठीक है। और बाकी फिर हमारा उनसे अब और कोई तो कनेक्ट नहीं है। इस कहानी से कहीं ना कहीं हमारी भी आंखें खुल जाती हैं और खुलनी भी चाहिए कि किस तरह से हम जो रिश्ते हैं उनकी चेन बना देते हैं और किस तरह से हमारे रिश्ते सिर्फ इसी जन्म से जुड़े हुए नहीं होते हैं, पास्ट की अनरिजॉल्व्ड एनर्जीज उनके पीछे होती हैं, जो कि हमारे मन में ये क्वेश्चन लेकर आती हैं कि क्यों हम इससे नहीं निकल पा रहे हैं, क्यों वो हमारी ज़िंदगी में आया और अभी भी उसके जाने के बाद भी उसके साथ ही जी रहे हैं। अब एनर्जी दुख की है, curse की है, इसका मतलब इसके पीछे अनरिजॉल्व्ड एनर्जी है। जब तक उसको रिजॉल्व नहीं करेंगे, जब तक उसको सेटल पीछे से नहीं करेंगे, तब तक ये रिजॉल्व नहीं होगी और आगे के जीवन में खिंच जाएगी। और उस जीवन में भी सब कुछ ठीक हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि इसमें भी हमने देखा दर्दनाक अंत हुआ। तो इस जन्म में भी वो दर्द ही लेकर आए, एक दूसरे के लिए दर्द लेकर आए। तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सपोर्ट कीजिए। मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, उसको क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। समय-समय पर बहुत नॉमिनल फीस में healing सेशंस निकालते रहते हैं, आप उनका लाभ ले सकते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन व्हाट्सएप ग्रुप में डाल दी जाती है। इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.